Hello what's up guys my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा डे नंबर 26 एंड बिलीव मी आज का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, क्योंकि अगेन आज हम देखने जा रहे हैं ऑन Recursion. तो बताना चाहूँगा गाइस, अभी तक अगर आपने कल का जो प्रॉब्लम था उसको चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए, क्योंकि कल मैंने Recursion को बहुत इन डेप्थ में आपको एक्सप्लेन की है। एंड अगेन फिर से बता रहा हूँ, अभी तक अगर आपने मेरा वर्ल्ड बेस्ट JavaScript कोर्स को अब अभी तक चेकआउट नहीं किया, part one, part two and then ecommerce website, उसको जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपकी बहुत ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Fibonacci सीरीज को फाइंड आउट कर सकते हो with the help of Recursion. तो सबसे पहले तो आपको ये समझना जरूरी है जो Fibonacci सीरीज जो है इसको क्या है, आई मीन ये क्या चीज़ है ये। एंड ये सब हम ऑलरेडी बचपन में मैथ्स में पढ़ चुके हैं, तो अभी हम फिलहाल जो बचपन में हमने मैथ्स में सीखा था, समझा था, जाना था, वो अब हम भी समझ रहे हैं, ठीक है। तो बहुत क्लियरली देख सकते हो the Fibonacci series is a sequence of numbers in which each number is the sum of the two preceding ones. तो मतलब जो भी हमारा आउटपुट आ रहा है वो प्रीवियसली जो उससे पहले जो दो नंबर आए उनका सम था, वो एडिशन था। It starts with zero and one. ये ऑलवेज हम बाय डिफॉल्ट अगर आप कोई भी नंबर दोगे कि मुझे इस पर्टिकुलर नंबर का Fibonacci सीरीज निकालना है, तो कुछ ऐसा हटके नहीं है, सभी का सेम होगा। इट जस्ट उस पर्टिकुलर पोजीशन पे कौन सा नंबर हमें मिल रहा है वो उसका आउटपुट होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल Fibonacci ऑफ जीरो अगर आप देखोगे तो पहला तो जीरो ही हो गया, तो कोई बड़ी बात है नहीं। Fibonacci ऑफ वन मतलब इस सेकेंड पोजीशन पे। अब Fibonacci ऑफ टू, तो यहाँ पे आप देख सकते हो zero one and then two इस तरीके से। Fibonacci ऑफ थ्री तो zero one two and then three, two आ रहा है, फोर में थ्री आ रहा है, फाइव में फाइव आ रहा है, जीरो वन टू थ्री फोर फाइव, या परफेक्ट। तो गाइस कुछ इस तरीके से ये आपका काम कर रहा है एंड आई होप आप समझ गए होंगे। तो ये है आपका Fibonacci सीरीज जहाँ पे zero plus one is a one, then one plus one is a two, two plus one is a three, then three plus two is a five, then five plus three is a eight, eight plus five is a thirteen, thirteen plus eight makes your twenty one, इस तरीके से। एंड इसका सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि Fibonacci सीरीज को कैलकुलेट करने का we have a formula and that is कोई भी अगर आपको Fibonacci ऑफ एन नंबर देता है, let's say we have a Fibonacci of two, then it will be f n minus one, then आपको एडिशन करना है एन माइनस टू। जहां पे गाइस आपको दिखा रहा है कि Fibonacci ऑफ वन कह लो या Fibonacci ऑफ टू कह लो, आना आपको आउटपुट वन ही है, सिंपल, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो ना आउटपुट वन है, चाहे वो वन हो चाहे वो टू हो, आना आपको गाइस क्या है, वन ही आउटपुट है। एंड आई होप आपको ये फॉर्मूला पता चल गया होगा। ऑब्वियसली वही हो रहा है, राइट। अगर मैं बात करता हूँ लेट्स से थ्री का मुझे चाहिए, तो फॉर्मूला बस आपको ये ऐड करना है, that is three minus one plus three minus two, that is nothing but guys कुछ तो वो आपका Fibonacci ऑफ एफ ऑफ, एक सेकेंड फॉल्स नहीं चाहिए, three minus one is your two plus f of three minus two is your one. So अब आप ये देखो कि एफ ऑफ टू क्या है, zero one and then two, it's a one and इसका वन है, तो ये आ गया आपका वन ठीक है, एंड यहाँ पे भी आपका ये वन आ गया। सो वन में one into one, I mean one plus one is your two, इस तरीके से। सो, अगर हम थ्री की बात करते हैं तो ये देखो मुझे बराबर यहाँ पे टू आ रहा है, right. So I hope guys आप समझ गए होंगे। So now it's your chance कि अभी के अभी आप कीजिए वीडियो को pause and try it yourself, क्योंकि Recursion तो मैं आपको कल के वीडियो में बता ही चुका हूँ, तो यहाँ पे भी सेम वही है। सो आई होप गाइस आपने एटलीस्ट ट्राई किया होगा, एंड प्लीज़ अभी तक ट्राई नहीं किया तो जरूर कीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड सिंपल भी उतना ही है। इट जस्ट अब हम Recursion के साथ खेल रहे हैं यहाँ पे। लेट्स गो विथ नंबर, है ना, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ। सो गाइस देखो again we need to have a base case, हाँ, नो मैटर व्हाट। तो एन जो है if it is less than और इक्वल टू वन, जब तक हमारा एन जो है, हमारा ये जो एन है, सॉरी नॉट एन, हमारा ये जो नंबर जो है ये वन या उसके बराबर नहीं होता, समझ रही हो, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर किसी ने जीरो दिया तो आउटपुट तो जीरो होना ही होना है, राइट, समझ रहे हो। या अगर वन भी होता है तो भी आउटपुट सेम है, तो जीरो और जो भी हमारा ये जो वन है इनके केस में जो भी हम नंबर पास कर रहे हैं आउटपुट वही है। आई होप गाइस आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मेरा कहने का मतलब ये है, सो यहाँ पे आप देख लीजिए ना कि अगर कोई जीरो का Fibonacci निकाल बोलता है तो वो तो जीरो है ही, है ना। अगर उसी तरीके से कोई वन का बोलता है तो भी वो वन है। इट जस्ट कि जब वो टू होगा तब जाके उसका आउटपुट चेंज हो रहा है। तो मैं ये बोल रहा हूँ कि नम जो है अगर वो वन या उससे छोटा होता है तो रिटर्न कर दो व्हाट, सेम वही नंबर जो उन्होंने भेजा था। अगर जीरो होगा तो जीरो आ जाएगा, वन है तो वन आ जाएगा। एल्स अब अगर ये नहीं है then we have a formula and that is F, not a F, it's a Fibonacci of num minus one plus Fibonacci of num minus two. This is it. इतना अगर आप कर दोगे एंड रन करते हो तो बूम गाइस, सी यहाँ पे अगर मैं चलूंगा so it's zero one one two three and then five. So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही, मैं इतने डीप में नहीं जाऊंगा। So now it's a homework. आप नीचे कमेंट में बताओ कि मुझे इसका आउटपुट कैसे आ रहा है, क्योंकि कल के वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दी थी कि कैसे आप रिकर्सिव ये फंक्शन का यूज़ कर सकते हो, जहाँ पे ये अपने आप को ही कॉल कर रहा है। And we have a base case over here and this is your recursive case. ठीक है, तो कल की वीडियो को चेकआउट कीजिए and let me know in the comment section इसका हमें आउटपुट कैसे आ रहा है। बट ये इसका फाइनल, अ, हमारा सोल्यूशन था। So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये जो वीडियो है world best JavaScript course, please इनको चेकआउट कीजिएगा। एंड अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.